हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए patliputra university का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2019 का हम मेथड का क्वेश्चन लेके आए हैं। देखिए इससे पहले हम आपका क्वेश्चन कोर्स वन से कोर्स सिक्स तक तो डाल ही दिए हैं, जो नहीं देखेंगे प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से आप देख लीजिएगा। मेथड में भी आपका हम आपका इंग्लिश मेथड, उर्दू मेथड, आपका Hindi method, Sanskrit method, home science method, ये सब का हम डाल चुके हैं, समझे। जो नहीं देखेंगे आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से देख लीजिए। आइए आज हम मेथड का आपका देखिए pedagogy of school subject teaching of elementary education का हम आपका मेथड का लेकर आए हैं, समझे। देखिए आपके सिलेबस में भी ये चीज़ है। देखिए यहाँ पर कोई भी चीज़ होता है हम पहले वो चीज़ बताते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए syllabus of B Ed Patliputra university Patna. देखिए आपका जो कोड है, इसका कोड भी बता देते हैं क्या कोड है, P S S six teaching of elementary education, समझे। कौन है आपका elementary education का आपको पढ़ना है मेथड में, समझे। तो उसी का हम क्वेश्चन लेके आए हैं, समझे। देखिए यहाँ पर लिखा भी है 2019 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको पहले भी बताए हुए थे कि इसका पैटर्न, क्योंकि patliputra university पहले मगध में था, समझे, तो अलग हुआ तो 2019 में ही फर्स्ट ईयर का एग्जाम हुआ, इसीलिए इसका पैटर्न समझना जरूरी है, कैसे पूछा जाता था। देखिए यहाँ लिखा है B.Ed first year examination 2019 pedagogy of school subject teaching of elementary education, समझे, यानी 2019 का आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, समझे। और कोर्स देखिए पी एस एस सिक्स है, यानी paper B C C seven A है, इसमें भी तीन दो घंटा समय मिलता है और मैक्सिमम नंबर आपका कितना है, आपका 40 नंबर है, समझे। तो आइए अब देखते हैं आपका क्वेश्चन सेक्शन ए में क्या लिखा है, निर्देशानुसार सभी खंडों से उत्तर दे। सेक्शन ए लिखा हुआ है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपका है। लिखा है निम्नलिखित में किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला आपका क्वेश्चन है कि भारत में प्रारंभिक शिक्षा की परिस्थिति का संक्षिप्त वर्णन करें, सर्व शिक्षा अभियान का इसके ऊपर पड़ने वाले प्रभाव को बताइए। यानी आपका क्वेश्चन है कि describe the brief the status of elementary education in India, discuss the impact of Sarva Shiksha Abhiyan on it. S S R जिसे बोला जाता है, एस एस ए बोला जाता है। इसमें अथवा में दूसरा क्वेश्चन है, यानी दूसरा इसमें क्वेश्चन है कि प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण में कौन कौन सी बाधाएं हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की प्रमुख संतुतियों का समीक्षा कीजिए। व्हाट इज द लिखा है what are the barrier in the universalisation of elementary education, analysis the main recommendation of right to education act 2009 यानी 2009, समझे। फिर आपका तीसरा क्वेश्चन इसमें है, तीसरा है कि प्रारंभिक शिक्षा बालक के जीवन की आधारशिला होती है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। यानी elementary education in the foundation stone in the life of a child, analysis the statement. यानी करा है कि प्रारंभिक शिक्षा बालक के जीवन की आधारशिला होती है, यानी अच्छा शिक्षा मिलेगा, सही बात है, बच्चा का वो बेस बनाता है। तो वही आपका तीसरा क्वेश्चन वही है। चौथा क्वेश्चन आपका है कि प्रारंभिक विद्यालय के शिक्षक के प्रशिक्षण हेतु जिला शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान डाइट की भूमिका समझाएं, यानी discuss the role of district institutes of education and training DIET is providing training to elementary school teacher, समझे। तो ये आपको चार गो क्वेश्चन है, चार में से दो का जवाब देना है, समझे, दीर्घोत्तरीय में। आइए अब देखते हैं सेक्शन बी में आपका है कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, लघुत्तरीय क्वेश्चन है। लिखा है निम्नलिखित में किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। क्वेश्चन आपका पांचवा है कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में स्वर स्वयंसेवी संस्थाओं की भूमिका का वर्णन करें, discuss the role of NGO, NGO toward universalisation of elementary education. दूसरा आपका छठा क्वेश्चन है कि जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम के कार्यों को समझाएं, यानी discuss the function of district primary education programme DPEP। फिर आपका सातवां क्वेश्चन है कि नई तालीम के महत्व बता दें, यानी इंपॉर्टेंस ऑफ नई तालीम, यानी बेसिक एजुकेशन, यानी नई जो महात्मा गांधी का जो जो था आपका बेसिक एजुकेशन, समझे, उसी का नई तालीम उसी को बोलते हैं। फिर आठवां आपका क्वेश्चन है कि शिक्षा में अपव्यय एवं अवबोधन की समस्या, यानी problem of wastage and stagnation in education. फिर आपका नौवां क्वेश्चन है कि विद्यालय प्रबंधन समिति एस एम सी के कार्य, यानी function of school management committee का क्या कार्य है, नौवां। फिर आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सी में आता है, आपका सेक्शन सी में क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा। देखिए पहला क्वेश्चन, इसका भी आंसर हम बता देंगे। थ्री एच की संकल्पना किसने दी थी, देखिए महात्मा गांधी इसका दिया था, आर एन टैगोर ऑप्शन में है, दूसरा का है महात्मा गांधी, सर का है विवेकानंद, समझे, तो इसका हो जाएगा महात्मा गांधी। दूसरा क्वेश्चन है कि भारत के भाग का निर्माण उसके विद्यालय कक्षा में हो रहा है, कथन किसका है, तो आपका डी एस कोठारी का है, समझे कि भारत का भाग का निर्माण किसके में है, विद्यालय की कक्षा में हो रहा है, किसका है आपका डी एस कोठारी। ये बोले हुए थे कि the destiny of India is now being shaped in our her classroom. तीसरा आपका क्वेश्चन है कि मध्याह्न भोजन कार्यक्रम मिड डे मील कब लागू हुआ था, समझे, तो इसका एग्जैक्ट डेट नहीं मालूम, लेकिन पंचानवे हुआ था, इसका हम बता देंगे, समझे। मिड डे मील जो हुआ था, समझे, इसका हम बता देंगे कि कब लागू हुआ था। ऑप्शन ए है पंचानवे, लेकिन सब पंचानवे ही वाला ऑप्शन है। फिर आपका है कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी, तो वह दो हज़ार एक से दो के बीच हुई थी। सर्व शिक्षा शुरुआत कब हुई थी, आपका एक से दो के बीच में हुई थी। फिर आपका क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में निम्न किस अनुच्छेद के अनुसार छः से चौदह वर्ष के बालकों के लिए शिक्षा एक मौलिक अधिकार है, तो आपका जो अनुच्छेद अनुच्छेद इक्कीस है उसमें मौलिक अधिकार के रूप में बताया गया है, समझे। फिर अगला आपका ए हो गया आपका एलिमेंट्री एजुकेशन मेथड का, समझे। तो देखिए ये आपका मेथड का, इसके अलावा बच गया आपका सोशल साइंस का बच गया, social science one, social science two, फिर आपका साइंस वन, साइंस टू और आपका मैथ और कॉमर्स का, समझे। तो ये आज ही अपलोड आपको हम कर देंगे। Thank you.